एक बार फिर से आप सभी दोस्तों का हमारे इस lifestyle Sunil Maurya channel पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको हड्डियों की कमजोरी को दूर करने यानी हड्डियों को मजबूत बनाने के घरेलू नुस्खों के बारे में बताएंगे। तो इससे पहले हम आपको ये बता दें कि अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर के बटन पर क्लिक करके हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इसके साथ ही नोटिफिकेशन बेल पर भी क्लिक कर दें, जिससे कि हम कोई भी वीडियो बनाते हैं तो आप तक नोटिफिकेशन द्वारा पहुंच सके। दोस्तों, आपको ये बात भी हम बता दें कि अधिकतर अधिक आयु के लोगों को यह रोग होता है। यह कैल्शियम की कमी से हो जाता है, जिस कारण से यह रोग इनके बच्चों में भी पाया जाता है। आइए बच्चे कई बार ऐसा होता है कि गिर जाते हैं और इनको चोट लग जाती है, हड्डी भी टूट जाती है। अकस्मात इनके साथ ऐसी घटना होती रहती है। तो इन्हीं को ठीक करने के बारे में आज हम आपको अपने घरेलू उपचारों के बारे में बताएंगे। तो आइए जानते हैं इन विभिन्न औषधियों द्वारा घरेलू उपचारों के बारे में। पहला उपचार है दोस्तों मेथी के बीजों द्वारा। मेथी के बीजों का पाउडर बड़ों को पाँच से दस ग्राम दें और बच्चों को तीन से छः ग्राम खिलाने से हड्डियाँ मजबूत होती हैं। अगला उपचार है दोस्तों टमाटर द्वारा। हड्डियों की कमजोरी को दूर करने के लिए टमाटर का सेवन उपयोगी होता है। टमाटर में फल और सब्जियों की अपेक्षा चूना अधिक मात्रा में पाया जाता है और चूना हड्डियों को मजबूत बनाने में बहुत ही कारगर होता है, तो इसलिए हमें टमाटर का भी सेवन करना बहुत ज़रूरी है। उपचार है दोस्तों चूने का घोल। चूने को पानी में घोलकर छोड़ दें। कम से कम छः घंटे के बाद ऊपर से पानी निकालकर दूसरे बर्तन में या किसी शीशी के बर्तन में ज़्यादा अच्छा होगा तो शीशी में डालकर रख दें। इसमें से एक से बीस ग्राम रोज़ तीन बार खाएं। इससे हड्डी की कमजोरी दूर हो जाएगी। हड्डियों की कमजोरी को दूर करने का चौथा नुस्खा है दोस्तों पपीते द्वारा। हड्डियाँ कमज़ोर हो तो, दांत कमज़ोर हो तो भी रोगी को एक एक पपीते या अमरूद के रस में आधा कप गाजर व आंवले का रस मिलाकर दिन में दो बार पिलाने से लाभ होता है। ऐसा करने से आपको इस रोग से मुक्ति मिल जाती है।